नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ और सानंद होंगे। आप सबों के सुख, शांति और समृद्धि की ईश्वर से मैं कामना करता हूँ। पिछले तीन वीडियोस में, जो शुरू के दो वीडियोस हैं, पोर्टफोलियो के लिए 20 स्टॉक मैंने सुझाए हैं पिछले दो वीडियोस में, और कल मैंने स्टॉक ऑफ द वीक आप लोगों को बताया था, उसका पूरा इन डेप्थ एनालिसिस मैंने बताया था कि उसमें किस तरह से एक बड़ा गेन पॉसिबल है, तो उसको ठीक से देखिएगा। मैं हमेशा एक चीज कहा करता हूं कि video को भगा कर मत देखिए, क्योंकि जब तक आपको एक साउंड नॉलेज नहीं होगा तब तक उस स्टॉक में आपका, आपकी दृढ़ भावना नहीं बनेगी, आपका रिजॉल्व नहीं बनेगा, और इसलिए उसमें बने रहना है या उसको छोड़ना है, इस बात की समझ आपको डेवलप नहीं हो पाएगी। इसलिए मैं हमेशा कहता हूं कि जो भी देखिए, या तो मत देखिए, या देख, अगर देखते हैं तो उसको पूरा देखिए। आ, मैंने कई सारे इन डेप्थ एनालिसिस आप लोगों को दिए हैं। नवंबर के मंथ में, नवंबर के मंथ में जितने stocks का इन डेप्थ एनालिसिस मैंने बताया था और स्विंग ट्रेड्स बताया था, उन सबों पे बेस्ड मैंने तीन report card series पिछले तीन संडेज को पोस्ट किए थे। देखिएगा उनमें कितने भयंकर गेन्स मिले हैं, अस्सी अस्सी परसेंट, पचहत्तर परसेंट, साठ साठ परसेंट, चालीस चालीस परसेंट, इस तरह के गेन मिलेंगे आपको सारे stocks में, देखिएगा। दरअसल मैं जो आप लोगों के लिए जितने भी stocks को सिलेक्ट करके लाता हूं, जिन, जिसका इन डेप्थ एनालिसिस देता हूं और जिसको SWINGTRADE के लिए भी रिकमेंड करता हूं, वो सब काफ़ी मेहनत के बाद काफ़ी सोर्सेज से डाटा कलेक्ट करके, उनको एनालाइज करके, एक पूरा रिसर्च करके आप लोगों के सामने एक स्टॉक लाता हूं। इसलिए मेरे stocks इतना ज़बरदस्त परफॉर्म करते हैं। इन तमाम मेहनत के बदले आपसे सिर्फ इतनी अपेक्षा है, इतनी विनती है कि मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब करेंगे, मेरे परिश्रम को सम्मान देंगे। देखिए, कम से कम सब्सक्राइब तो करिए, उससे क्या होता है कि मेरा मनोबल बहुत बढ़ता है, मेरा उत्साह बहुत बढ़ता है, मगर उससे आपका कोई नुकसान नहीं होता। इसलिए अगर मेरा ये चैनल अच्छा लगता हो आपको, मेरा, मेरे वीडियोस अच्छे लगते हो तो सब्सक्राइब करिए। चलिए अब मैं आपको आज का report card series आप लोगों के सामने प्रस्तुत कर रहा हूं। देखिए ये, ये आपके सामने है डेट तीन एक इक्कीस साल का ये पहला report card series है, और वैसे तीन पहले हो चुके हैं तो ये चौथा है। Storm in eight stocks recommended by me and targets. मैं पूरा टारगेट्स बताऊंगा, अभी तक कैसा परफॉर्मेंस है वो भी बताऊंगा और आगे कैसे परफॉर्मेंस इसका हो सकता है ये सब बताऊंगा आपको। बस बने रहिए video में और video को भगा कर मत देखिए। सबसे पहले जो आपके सामने है, आप देख पा रहे हैं टाइटन बायोटेक, जो कि एक सौ छब्बीस रुपये के प्राइस पे मैंने उनतीस नवंबर 2020 को आपको सुझाया था और इसको रिकमेंड किया था मैंने, और ये भी कहा था कि इसको 120 के आसपास से नीचे जाएगा तो इसको एक्यूमुलेट करिए, और ये नीचे गया भी 120 के आसपास, और फिर वहां से आपको एक सौ अट्ठावन, वन फिफ्टी एट का, इसने पीक टच किया पंद्रह बारह को, यानी कि फिफ्टीन दिसंबर ट्वेंटी को। इसमें लगभग 27 परसेंट का गेन आपको मिला है सिर्फ 16 डेज के अंदर। 27 percent gain that you have got in 16 days only. और इसका अभी जो सीएमपी चल रहा है करंट मार्केट प्राइस, ये 149 के आसपास है, कहीं 150 भी मिल सकता है आपको। पिछले ट्रेडिंग सेशन में 149 टू 151 ये रेंज कर रहा था। तो अभी देखिए, अगर मार्केट यहाँ से, मार्केट बहुत विचित्र स्थिति में है, मार्केट यहाँ से ऊपर भी जा सकता है, मार्केट यहाँ से नीचे भी जा सकता है। अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो 149 से लेकर 190 का जो लेवल है, इसका जो रिवाइज टारगेट मैंने दिया है वन मंथ टू थ्री मंथ के लिए वो 190 है। अगर यहाँ से मार्केट ऊपर जाता है तो रफली 40 परसेंट का गेन होगा आपको, और अगर यहाँ से नीचे जाता है तो मुझे लगता नहीं है कि 130 से नीचे जाएगा, हो सकता है 120 भी चला जाए, बट 130 मैं एक ऑप्टिमिस्टिक व्यू लेके चल रहा हूँ, क्योंकि मार्केट का बहुत नीचे जाने का आसार मुझे नहीं है। मार्केट गिरेगा, लेकिन गिरेगा भी तो इतना नहीं गिरेगा कि बहुत नीचे चला जाए। तो 190 के लिए अगर आप इसका टारगेट देखें तो 45 परसेंट के आसपास होगा। 149 अभी प्राइस है, सीएमपी है। अगर ये गिरे तो 120 से लेकर 130 तक आप इसको एक्यूमुलेट करिए, डेफिनेटली आपको आने वाले तीन महीनों में 40 परसेंट टू 45 परसेंट का गेन देगा। अगर आप जानना चाहते हैं कि इस स्टॉक में ऐसा क्या एक्स फैक्टर है तो आप डेफिनेटली पीछे जाइए, मेरे video के लिस्ट में टाइटन बायोटेक पर मैंने एक इन डेप्थ एनालिसिस दिया है और उसमें बताया है इसके कितने ज़बरदस्त fundamentals हैं, कितने ज़बरदस्त technicals हैं, उनको डेफिनेटली देखिए, आपको बहुत लाभ होने वाला है। नेक्स्ट आपके सामने जो मैं स्टॉक लेकर आया हूं GUJTHEMISBIOSYN, दो सौ सड़सठ रुपए के प्राइस पर मैंने उनतीस नवंबर को यानी कि उनतीस नवंबर को रिकमेंड किया था और कहा था कि इसको अभी तुरंत ज़्यादा मत खरीदिए। जैसा कि मैं हर बार बोला करता हूं कि किसी भी स्टॉक को ज़्यादा मत खरीदिए, let the market fall, let the stock fall, और फिर जब वो अपने निचले लेवल पे आए तो वहां से उसको एक्यूमुलेट करिए। मैंने कहा था आप लोगों को कि 235 के आसपास इसको एक्यूमुलेट करिए और उसके बाद इसने लगभग अभी 275 का लेवल हाल में टच किया है 24 दिसंबर को, तो यहाँ से आपको लगभग 20 परसेंट का गेन मिल चुका है और कितने दिनों में, 25 डेज में। अभी जो करंट मार्केट प्राइस है इसका 252 है और ये काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको ऑफर कर रहा है। इसका अच्छा सपोर्ट है यहाँ पर 235 के आसपास। इससे नीचे गिरेगा तो 220, 215 भी जा सकता है। तो अगर बहुत बड़ा मार्केट फॉल होता है तो मैं लिख रहा हूँ 215 के आसपास इसको एक्यूमुलेट करिए, अदरवाइज 235 के आसपास एक्यूमुलेट करिए। अगर मुझे लगता है छोटा मार्केट फॉल में इससे नीचे वो नहीं जाना चाहिए, बट स्टिल आपको ध्यान देना पड़ेगा और <laughs> ट्रेड खुद ही करना पड़ेगा। मैं तो सिर्फ आपको लेवल सुझा सकता हूँ। यहाँ पे इसका जो रिवाइज टारगेट मैंने दिया है वो 360 के आसपास है और यहाँ परसेंटेज गेन है आपका वो 40 परसेंट टू 50 परसेंट रह सकता है, डिपेंडिंग ऑन मार्केट किस लेवल से किस लेवल तक जाता है और आप इस स्टॉक को कहाँ किस लेवल से एक्यूमुलेट करते हैं। अगर हायर लेवल पर एक्यूमुलेट करेंगे तो 40 परसेंट के आसपास रिटर्न आएगा, अगर लोअर लेवल पे करेंगे जाकर तो कहीं 50 परसेंट हो सकता है कि 200 के आसपास मिल गया तो 60-70 परसेंट भी यहाँ पर गेन हो सकता है। इसलिए हमेशा तैयार रहिए, मार्केट के फॉल के लिए हमेशा पैसा रखना चाहिए। हमेशा आप लोगों को बोलता हूँ मार्केट ओवर वैल्यूड है, मार्केट के गिरने के चांसेस कभी भी हो सकते हैं। तो यहाँ पर अपनी बुद्धि है वही काम आती है, अपना जो ट्रेडिंग स्टाइल है वही काम आता है।
चलिए तीसरे नंबर का स्टॉक मैं आपको दिखाता हूँ, ये है आईओएलसीपी। आईओएलसीपी जो है ये केमिकल और फार्मा दोनों में काम करता है और बहुत भयंकर स्टॉक है। सात सौ इक्यासी रुपये पर उनतीस नवंबर को मैंने आपको सुझाया था और मैंने कहा था इस प्राइस पर खरीदारी ज़्यादा मत करिए, करना भी हो तो अभी वेट करिए क्योंकि मार्केट गिरेगा। तो ये गिर के रियली 680 के आसपास पहुंच गया था और मैंने कहा था कि 700 के आसपास इसको एक्यूमुलेट करिएगा क्योंकि बिल्कुल बॉटम पे खरीदना भी सही नहीं होता। अगर एक लिमिट से ज़्यादा गिरने लगे स्टॉक तो उसके बाद बहुत गिरावट हो सकती है, लेकिन वहां से संभला, फिर 700 पर आ गया। मैंने कहा था 700 के आसपास इसको एक्यूमुलेट करिएगा। 700 के आसपास गिरकर और वहां से 790 का आपको इसने गेन दिया है लगभग 17 परसेंट। कितने दिनों में? 31 डेज में। तो 31 डेज में 17 परसेंट का गेन बहुत अच्छा है। अभी 752 के आसपास इसका सीएमपी है, पर मैं आपको दावे के साथ कह रहा हूं कि बहुत तेज भागेगा, जब भागेगा तो पकड़ना मुश्किल हो जाएगा। अभी आप देखेंगे कि एक और भी स्टॉक नीचे है, मैं उसका अभी नाम नहीं बताऊंगा आपको, आप देखेंगे वो स्टॉक किस तरह से भागा है। चलिए अब 752 के लेवल से मैं आपको ये बता रहा हूं कि ये 950 तक इसका रिवाइज टारगेट मैंने दिया है, लेकिन अभी भी मार्केट फॉल के लिए तैयार रहिए, मार्केट कभी भी गिर सकता है और गिरेगा तो ये स्टॉक भी गिरेगा। दरअसल ये स्मॉल कैप कंपनी है जो कि कभी भी मिड कैप में ट्रांजिशन कर सकता है क्योंकि बिल्कुल बॉर्डर लाइन पर है। तो 700 के आसपास बिल्कुल आप बनाए रखिए इसको, 700 के आसपास एक्यूमुलेट करिए। अगर ये कहीं 600 तक फॉल करता है सपोज, तो भी आप इसको सिक्स सिक्स फिफ्टी के आसपास, सिक्स हंड्रेड, सिक्स फिफ्टी के आसपास भी इसको एक्यूमुलेट कर सकते हैं, आपका गेन परसेंटेज और बढ़ जाएगा। इवन जो 700 के लेवल से जो गेन परसेंटेज बनता है वो फोर्टी, ट्वेंटी फाइव परसेंट से लेकर थर्टी परसेंट बनता है। अगर निचले लेवल पर 600 के आसपास इसको आप एक्यूमुलेट करते हैं, अगर बाय द वे बहुत बड़ा फॉल होता है तो, तो यहाँ से गेन आपका जो है फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट के आसपास तक बन सकता है। नेक्स्ट स्टॉक की ओर चलता हूँ मैं। दिल्ली में ठंड बहुत बढ़ गई है और लोगों को जान के लाले पड़े हैं, कभी ठंड जाएगी, बहुत ज़बरदस्त ठंड है। तो आप लोग भी जहाँ पर भी हैं, हमारी प्रार्थना है भगवान से कि सकुशल रहें और अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें, क्योंकि अभी भी कोरोना वायरस का जो मिनेस है, जो ये, ये रोग चारों तरफ संक्रामक रोग फैला हुआ है, इससे अपना बचाव करिए। ध्यान और प्राणायाम जरूर करिए, पॉजिटिव बने रहिए, ये हमारी आप लोगों से दरख्वास्त है। और देखिए फोर्थ स्टॉक जो आप लोगों को मैंने बताया था वो था अजंता फार्मा। ये भी उनतीस नवंबर को सुझाया था मैंने फिफ्टीन हंड्रेड थर्टी सिक्स रुपीज़ पर, और आ, सिर्फ तेरह दिनों के अंदर, ये देख रहे हैं, तेरह दिनों के अंदर ये सत्रह सौ पच्चीस का लेवल टच करता है। बारह दिसंबर को इसने सत्रह सौ पच्चीस, सेवनटीन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव का लेवल टच किया और वहां से जो गेन परसेंटेज बन रहा है थर्टीन परसेंट का गेन परसेंटेज बन रहा है सिर्फ तेरह दिनों में। तेरह दिनों में तेरह परसेंट का गेन, कमाल का गेन है ना। चलिए <laughs> ये देखिए इसका जो सीएमपी है अभी सिक्सटीन हंड्रेड फोर्टी के आसपास चल रहा है।
अगर नॉर्मल कंडीशंस रहा तो 1550 इसका जो लेवल है वो इंटैक्ट रहेगा। पर अगर कभी मार्केट में बहुत बड़ा फॉल होता है तो इसको अगर ये कहीं साढ़े तेरह सौ, चौदह सौ के आसपास मिल जाए आपको तो और भी बड़ा गेन परसेंटेज आपको देगा। मैं 1550 से जो इसका नेक्स्ट टारगेट देखता हूँ वो 1900 देखता हूँ। अगर 640 से देखें तो ये लगभग 20 परसेंट और 1550 से देखें तो 25 परसेंट का गेन दे रहा है। अगर लोअर लेवल पे आप कहीं इसको पा जाते हैं 1350 पे 1450 पे तो डेफिनेटली आपका गेन परसेंटेज जो होगा वो 30 टू 35 परसेंट के आसपास गेन होगा। मिनिमम मिनिमम 40 परसेंट भी हो सकता है। चलिए अब आगे अगला स्टॉक दिखाता हूँ आप लोगों को। जो अगला स्टॉक है यह है सिप्ला। ये एक लार्ज कैप कंपनी है और इसको कौन नहीं जानता, ये बहुत ज़बरदस्त स्टॉक है फार्मा का, काफ़ी बड़ी कंपनी है। ये भी मैंने आप लोगों को एक ही, एक्चुअली ये जितने भी पांचों हैं, जो पांचों देख रहे हैं आप, एक ही video में मैंने ये पांचों को आप लोगों को सुझाया था और मुझे याद है अच्छे से कि मैंने सारा P E, R O C, R O E ये सब करके पूरा in depth analysis, B S E पर रिजल्ट वगैरह सारा कुछ दिखाया था और फिर बताया था कि ये ये stocks इतने भयंकर क्यों हैं और इनमें इतना भयंकर ग्रोथ क्यों है। देखिए एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा कि मेरे इस चैनल का नाम Top Share Ideas यूँ ही नहीं है। मैं सिर्फ टॉप शेयर ही लाता हूँ आप लोगों के लिए, जो बाजार के जो बिल्कुल टॉप परफॉर्मिंग stocks होते हैं मैं उन्हीं में डील करता हूँ, वही आप लोगों को दिखाता हूँ, वही आपको इन्वेस्ट करने और SWINGTRADE के लिए बताता हूँ। तो इसलिए इन सारे stocks में जो इतना ज़बरदस्त गेन होता है, यही कारण है इसका। आपने देखा गोकुल एग्रो, जब कोई गोकुल एग्रो का नाम आप कहीं कहीं पर भी जाकर देख लीजिए, किसी ने बोला हो आपको खरीदने के लिए, आपकी यूट्यूब पर कभी आपने गोकुल एग्रो का नाम भी सुना हो, मुझे बताइए कि किसी ने बोला हो कि ये गोकुल एग्रो खरीदने लायक स्टॉक है। लेकिन गोकुल एग्रो को मैंने 18 नवंबर के आसपास आप लोगों को बताया था और सिर्फ एक महीने के अंदर, मुझे लगता है और कम, 25-26 दिनों के अंदर उसने रफली आपको 75% का गेन दिया। तेरह रुपए का स्टॉक जब मैंने रिकमेंड किया था, वहां से वो साढ़े बाईस का लेवल छूता है, साढ़े बाईस का। तो जस्ट इमेजिन कि मेरे रिसर्च में कुछ तो होगा, जब कोई उसकी बात नहीं करता तो मैं उसकी बात करता हूं और मेरी बात बिल्कुल सच होती है, वैसे ही जैसे कोई प्रोफेटिक वॉइस हो। लेकिन मैं अपने वॉइस को प्रोफेटिक नहीं मानता, मैं तो सिर्फ विनम्रता से आप लोगों को ये बता रहा हूं कि मैं बहुत रिसर्च करता हूं, तो मेहनत का फल तो मीठा होता ही है। मैं रिसर्च करता हूं और ओरिजिनल रिसर्च करता हूं, मैं किसी की बात सुनता नहीं हूं, मैं कहीं कहीं टिप्स पर काम नहीं करता हूं। तो गोकुल एग्रो एक ऐसा स्टॉक है, आप देखिए ऑसम इंटरप्राइजेस किसी ने आपको बताया हो, बताइए, <clears throat> किसी ने ऑसम इंटरप्राइज के बारे में आपको नहीं बताया होगा, उसने 80% का गेन दिया है, 80% का। पीएसयू बैंक्स के बारे में लोग बोलते हैं, उसमें उसमें भी मेरा 40-40% का गेन आया है। जियोजीत फाइनेंसेस, मैन इंडस्ट्रीज में भी 60-60% का गेन आ चुका है। जो गोकुल एग्रो है, ऑसम इंटरप्राइजेस है, इसका गेन देखिए कितना जबरदस्त है। पूरे यूट्यूब पर सर्च मार लीजिए, आपको मिलेगा नहीं कोई, और कोई ये बताने वाला नहीं मिलेगा कि इसको खरीदिए और इसमें इतना भयंकर गेन होगा। ये सब ओरिजिनल रिसर्च का कमाल होता है। चलिए सिप्ला की बात करता हूं मैं। सिप्ला को मैंने 740 के लेवल पे आप लोगों को 29 नवंबर को सुझाया था, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर को, और 18 दिसंबर, सॉरी 28 दिसंबर को ये 840 का लेवल इसने टच किया है अभी हाल में दो तीन दिन पहले, चार दिन पहले। तो 29 डेज के अंदर जो इसका गेन परसेंटेज है ये 14 परसेंट है। देख रहे हैं, एक महीने के अंदर अगर 14 परसेंट गेन हो तो इस, इससे बेहतर क्या चाहिए आदमी को। अब देखिए यहाँ पर अभी 840 के लेवल पर है, इसका जो रिवाइज टारगेट मैं देख रहा हूँ 950 के आसपास दिख रहा है मुझे। मार्केट अगर बहुत चढ़ेगा तो इससे ज़्यादा भी जा सकता है। मैं कोई भगवान नहीं हूँ, मैं तो सिर्फ इतना बताना चाहता हूँ आपको कि ये यहाँ से आप देखेंगे, मैं कोई भगवान नहीं हूँ, मैं तो बस आप लोगों से मैं भी अनुमान ही लगा सकता हूँ। और अगर मार्केट बहुत ऊपर जाता है तो इससे ऊपर भी जा सकता है। मार्केट अगर नीचे आता है तो इसको कहीं 750 के आसपास आपको मिले, बहुत बड़ा फॉल हुआ तो 700 का 650 पे भी मिल सकता है। पास 700 के 650 से लेकर 700 के आसपास इसको एक्यूमुलेट करिए। और अभी जो यहाँ से 750 से जो गेन परसेंटेज बनता है वो 35 परसेंट के आसपास बनता है। और नीचे अगर एक्यूमुलेट किया तो ये कहीं 40 परसेंट से लेकर 50 परसेंट तक का गेन आपको दे सकता है। अगर 600 के आसपास कहीं मिल जाए, 650 के आसपास मिल जाए तो उसको होल्ड करिए। अगर तीन महीने में नहीं मिलेगा तो छः महीने तक में मिलेगा, लेकिन मिलेगा जरूर, क्योंकि सिप्ला ज़बरदस्त कंपनी है और सिप्ला का जो हाल का जो परफॉर्मेंस था क्यू टू का वो बहुत ही शानदार था, बहुत शानदार। मेरे उस वीडियो को डेफिनेटली देखिएगा, उसमें मैंने पांचों stocks के बारे में बहुत इनडेप्थ एनालिसिस बताया है और किस तरह से ये आगे परफॉर्म कर सकता है, ये सब भी पूरा लॉजिकली आप लोगों को समझाया है, उसको देखिएगा। ये video उनतीस ग्यारह ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर को मैंने पोस्ट किया था। चलिए अब सिक्स स्टॉक की तरफ ले चलता हूँ आपको। इस स्टॉक का नाम है धनुका एग्रीटेक। जैसा कि आप देख पा रहे हैं तो ये धनुका एग्रीटेक आपको सात सौ सत्तर रुपये के आसपास मैंने रिकमेंड किया था और कहा था कि इसको ज़्यादा मत खरीदिए, बहुत थोड़ा खरीदिए, क्योंकि मार्केट गिरेगा। स्टॉक में अगर कभी कमी आती है तो वो खरीदिए आप। देखिए 30 नवंबर को मैंने आप लोगों को धनुका एग्रीटेक का इनडेप्थ एनालिसिस दिया था, उसको जाकर देखिएगा, उसमें भी फुल एनालिसिस मिलेगा आपको और पूरा लॉजिकल रीजन मिलेगा आपको क्यों इसमें एक बहुत बड़ा गेन परसेंटेज एक्सपेक्टेड है। तो 30 नवंबर को मैंने बताया था और मैंने कहा था कि इसको एक्यूमुलेट करिए लो, लोअर लेवल्स पे 700 के आसपास। तो 700 को इसने 12 दिनों में ही टच किया, क्योंकि उस समय मुझे लग रहा था कि अब ये नीचे जाएगा। तो 700 को इसने 12 दिसंबर को टच किया और फिर 28 <coughs> और फिर 28 दिसंबर को, ये गलती से आ गया है, नवंबर आ गया है, तो 28 दिसंबर को इसने 825 का लेवल टच किया है, 28 दिसंबर को, यानी कि 18 परसेंट आपको 28 डेज में मिला है। 700 से 825 को देखिए तो 18 परसेंट इसने आपको 28 डेज पर दिया है। और अभी जो मैं अभी जो इसका लेवल है CMP current market price 785 है। मार्केट अगर यहाँ से ऊपर जाता है तो इसका जो टारगेट मुझे one month to three month का दिखता है थाउजेंड रुपीज़ के आसपास दिखता है। और इसमें जो गेन बनता है लगभग यहाँ पे थोड़ा सा, हाँ, यहाँ जो गेन बनता है लगभग 12 परसेंट का बनता है। और अगर मार्केट यहाँ से फॉल करता है तो आपको डेफिनेटली ये 680 तक 700 तक मिल जाएगा और फिर वहाँ से जो गेन बनेगा 20 परसेंट के आसपास बनेगा। तो अगर इवन लोअर लेवल्स पे मिले तो और भी आपका गेन बेहतर हो जाएगा, इसलिए उसके लिए तैयार रहिए, क्योंकि मार्केट की हालत बहुत अनप्रेडिक्टेबल लग रही है। ऐसा मार्केट मैंने कभी देखा नहीं है। अब देखिए सातवें नंबर का स्टॉक, इसका नाम है CROMPTON Greaves. CROMPTON Greaves को मैंने आप लोगों को एक दिसंबर को तीन सौ पाँच रुपये पर रिकमेंड किया था और सत्रह बारह बीस यानी कि सेवनटीन्थ ऑफ़ दिसंबर को इसने 394 का लेवल टच किया 394 और सिर्फ़ 16 डेज़ के अंदर देख लीजिए, सिर्फ़ 16 डेज़ के अंदर इसने 30 परसेंट का स्टैगरिंग माइंड ब्लोइंग आप लोगों को प्रॉफिट दिया है। अभी इसका जो सीएमपी है तीन सौ छिहत्तर के आसपास है 376 और इस यहाँ से जो टारगेट मुझे दिख रहा है नेक्स्ट टारगेट वो 450 है one month to three month के लिए और इसका गेन परसेंटेज जो बन रहा है वो 20 परसेंट से 45 परसेंट या 376 से देखेंगे 450 तो लगभग 20 परसेंट बनेगा। और इसको लोअर लेवल्स पर अगर मार्केट में फॉल होता है और वो फॉल कंटिन्यू रहता है तो आपको कहीं ना कहीं ये 300 320 के आसपास डेफिनेटली मिलेगा। वहाँ इसको एक्यूमुलेट करिए और एक्यूमुलेट करेंगे तो आपको 45 परसेंट तक का गेन दे सकता है one month to three month के होराइजन में। अब एट्थ नंबर का स्टॉक देखिए, ये देखिए एट्थ नंबर का स्टॉक HINDUSTANFOODS, सबसे भयंकर परफॉर्मर यही है। देखिए 920 रुपये पर मैंने सुझाया था, आप लोगों को रिकमेंड किया था एक दिसंबर को, और एक जनवरी को देखिए एक दिसंबर को 920 रुपये पर सुझाया था आपको, एक जनवरी को इसका प्राइस 1750, 92 percent gain in 30 days, देख रहे हैं इतना भयंकर। तो मैंने आप, मैं आप लोगों को बताता रहा हूं, देखिए ninety two percent in thirty days ये कोई मामूली बात नहीं है। इस तरह से आ, मैंने जो आप लोगों को लेवल दिया था उसको देखिएगा, मैंने लेवल इसका बड़ा ही कंजर्वेटिव दिया था और मैंने कहा था इसके बारे में मुझे एक, एक लाइन याद है, मैं हमेशा बोलता हूँ कि जब, जब भी इसको पकड़ना चाहो ये भाग जाएगा, जब भी इसको पकड़ना चाहो भाग जाएगा। आप इस प्राइस पे भी सोचने लगेंगे कि ये तो थोड़ा ज़्यादा है, ज़्यादा है, तब तक ये भाग के आपको इक्कीस बाईस सौ पे चला जाएगा। मैंने आपको बताया था कि मैंने इसको लगभग 880 के आसपास पकड़ लिया था, 920 के आसपास आप लोगों को बताया था, फिर ये थोड़ा गिरा और उससे पहले भी गिरा था तो मैं एक्यूमुलेट कर रहा था, 880 के आसपास मैंने इसको एक्यूमुलेट किया था। अभी ये 1618 के आसपास आपको मिल रहा है और अगर फॉल करे मार्केट तो ये शार्पली फॉल भी कर सकता है, 1300 1400 तक मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। इसका टारगेट मैं अभी 1750 से ज़्यादा नहीं देना चाहता हूँ, ये भले ही ऊपर चला जाए मेरी बला से मुझे कोई मतलब नहीं है, पर मैं ऊल जुलूल टारगेट्स देता नहीं हूँ। अभी 750 इसका टारगेट मेरा अभी नेक्स्ट टारगेट फिर से है one month to three month के लिए, क्योंकि मुझे ये स्ट्रांगली फील हो रहा है कि मार्केट गिरे या ना गिरे पर इस स्टॉक में गिरावट होगी, क्योंकि ये 92 परसेंट चल चुका है। वैसे आप बोल सकते हैं कि साहब यहाँ तो पाँच पाँच छः छः गुना चलने वाले स्टॉक भी हैं, जैसे आरती ड्रग्स, जैसे आरती सर्फेक्टेंट्स, तो इस तरह के stocks तो बहुत चले हैं। ऐसे हाइपोथेटिक टारगेट्स लेकर मैं आप लोगों को कभी फंसा नहीं सकता हूँ, मैं ऐसा काम करता नहीं हूँ। मैं अभी भी इसका टारगेट 1750 ही देता हूँ।
और इसको यहाँ से आप twenty two twenty five percent के गेन के लिए लीजिए। हो सकता है यहाँ से भी ये डबल हो जाए। अगर इसको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए लेना है तो मैं बोलूँगा फिफ्टी परसेंट अभी लीजिए, फॉल में इसको फिफ्टी परसेंट और भी इसको एक्यूमुलेट कर लीजिए। लॉन्ग टर्म में ज़बरदस्त गेन देगा, इसमें कोई शक नहीं है। बहुत धुआंधार स्टॉक है ये, बहुत ज़बरदस्त स्टॉक है। मेरा ये फेवरेट स्टॉक है, विस्फोटक बोलता हूँ मैं, एक्सप्लोसिव स्टॉक बोलता हूँ। आपने मेरे तमाम रिपोर्ट कार्ड सीरीज देखे होंगे, वहाँ पर वहाँ पर मेरे रिसर्च का जो मधुर फल है आप लोगों ने देखा होगा, कितना बढ़िया गेन आप लोगों को मिल रहा है। इस परिश्रम का इतना सम्मान दीजिए कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, यही मैं आप लोगों से विनती करूंगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए अपने परिवारजनों मित्रजनों के साथ। मिलता हूं आप लोगों से फिर एक नए वीडियो में कल फिर से। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए और खुश रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।